कॉमिटी पर्फॉर्मेंस ले क्या रहे जी नीरज वर्मा जैसे तो सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा मैं हूँ हरियाना से तो हमारे हरियाना में जो एक बेटा होता है वो अपने पिता की 100% सारी बाते मानता है तो एक बार एक पिता अपने बेटे से कहता है कि जिस हिसाफ से तू पहले से पढ़ता हुआ रहा है अगर इस बार भी तू फेल हुआ तो आगे से मेरे को कभी अपना बाप मत कहना तो इसी के चलते अगले दिन बेटा घर पे आता है और बाप पूछता है बेटा रिजल्ट क्या रहा तो बेटा कहता है इम्मत ही पूछो राम परशाद क्या बताऊं दुमको तो अरियाना में जो पिता होते है ना उनको भी अपने बच्चों के उपर पूरा भरोसा होता है कि वो क्या कर सकते है क्या नहीं कर सकते है तो एक बार एक बाप अपने बेटे को कूट रहा था बाकी स्टेटों में तो मारा जाता है, यमारी अरियाणा में कूटा जाता है तो एक बुज़ूर्ग अंकल आके कहते हैं कि बिचारे बच्के को क्यों मार रही हो तो पीता कहता है कि कल इसका रिजल्टा और मेरको बाहर जाना है तो अगर फेलो गया तो पहले से खुराक देनी तो बनती है और आज कल के टीवी शोज और जो स्किट्स आती है टीवी के उपर उनमें ये दिखाया जाता है कि महिलाओं और पतनियों के उपर बहुत अत्याचार होता है बलकि होता आदमियों के उपर भी है बस औरते जता पाती है और आदमी जता नहीं पाते और वैसे भी पती कहलो बेचारा कहलो एक परायवाची शब्दी है और अगर इतिहास को लेके चलें तो पहले जितने भी युद्ध हुए है सब ही महिलाओं की वज़े से हुए है महाबारत हुई द्रोपती जी की वज़े से मरे आदमी कोई भी एक ऐसा युद्ध नहीं है जो आदमियों के वज़े से हुआ हो और औरते जाके लड़ी हो रमायन हुई तो सीता माता जी की वज़े से मरे आदमी औरते हमेशा लड़ा सकती है कभी लड़ नहीं सकती तो इसी के साथ अब अगर हम चलते हुए पीड़ी को देखते हैं तो आगे की तरफ फोन आ चुके है अगर फोन को फोन की जगा बाप का जाता तो आज कल की बाते कैसी होती कि यार पापा को कितना चार्ज कर दिया दोनों सैड़ से गर्म हो गए इनको कोई जल्दी धनडा करो अरे पापा को जल्दी चार्ज लगाऊ पापा का तो एक इडंडा रह गया थेंकियो सेर इसमें KKHT, इसमें KKzd KKHTT है क्या अरे आपको नहीं पता किसमें कितना है दम तुरिया के सामने अपना टैलेंट लाने के लिए सबसे अच्छा टैलेंट जो है इनका नंबर क्या नाइन जीरो फोर वान सैबन डबल ट्री सैबन डबल ट्री